आपने इसको टेस्टिंग किया है ना अभी?
हाँ।
आपको ये मशीन चलाने में कैसे लगा?
अच्छा लगा।
आप क्या कहना चाहोगे कि आप आई सेवन बनाओ ट्वेल्थ जनरेशन या फिर थर्टीन जनरेशन या आई फाइव बनाओ?
नहीं सर आई फाइव बने आई सेवन में कहाँ झूठे में उतना पैसा।
पैसा लगाएंगे। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है मनोज। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर जिसका नाम है ManojVideoMixing point। तो दोस्तों आज का जो मैं पीसी बना रहा हूँ वो भाई यूपी मऊ जिला से आए हुए हैं, धीरज गुप्ता उनका नाम है। और जो मैं पीसी बना रहा हूँ वो फोर्टीन जनरेशन के आई फाइव चौदह पाँच सौ प्रोसेसर के साथ में बना रहा हूँ। और इनके साथ में मैं क्या क्या कंपोनेंट यूज करने जा रहा हूँ वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। जो हमारा पहला कंपोनेंट है वो चौदह पाँच सौ प्रोसेसर है, जो कि इसके अंदर में हीटिंग का इशू नहीं है। सबसे बड़ी बात आपको इस प्रोसेसर के अंदर में क्या मिलेगा कि यह प्रोसेसर चौदह कोर का प्रोसेसर है, जो कि ट्वेल्थ जनरेशन के आई सेवन से ज़्यादा कोर इसके अंदर में मिलेगा आपको। चौदह कोर बीस थ्रेड्स इस प्रोसेसर के अंदर में आपको मिलता है। और दूसरा जो हमारा सबसे मेन कंपोनेंट होता है मदरबोर्ड, गीगाबाइट का motherboard B seven sixty M D S D S three H, ये वाईफाई के साथ में आता है। इसके साथ में आप इस मदरबोर्ड में आप तीन मॉनिटर चला सकते हो एक साथ विदाउट ग्राफिक कार्ड का, जो कि बहुत ही बड़ी बात है इतने कम बजट के मदरबोर्ड के लिए। अगर आप सोचोगे कि तीन मॉनिटर चलते हैं बस यही खासियत है, तो जी नहीं। अगर आप महंगा मदरबोर्ड भी आप परचेज करते हो उसमें भी आपको दो ही पोर्ट लगाने का ऑप्शन मिलता है। तो ये मदरबोर्ड हम एडिटर लोगों के लिए भी बढ़िया है, और दूसरा जो ट्रेडिंग करते हैं, जो मल्टीपल डिस्प्ले लगाते हैं, उनके लिए भी ये सबसे बेस्ट मदरबोर्ड है। और ये मदरबोर्ड एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी को सपोर्ट करता है। मुझे नहीं लग रहा है कि हम लोगों को कभी भी इतने ज़रूरत पड़ता है। मैक्सिमम बत्तीस जी बी तक जाते हैं, सोलह जी बी हम स्टार्टिंग में लगाते हैं। जब हमारे को ज़रूरत लगे कि यार हमारे को और बड़ा चाहिए तो अपडेट कर दो सोलह जी बी। तो हम ये मदरबोर्ड आज के PC BUILD में यूज करने जा रहे हैं। और तीसरा जो हमारा कंपोनेंट है वो D D R five Corsair का रैम, जिनकी वारंटी आपको दस साल के मिलती है। बावन सौ मेगाहर्ट्ज़ का ये रैम है, जो कि बहुत ही बेहतर है। डब्ल्यू डी का पाँच सौ जी बी का एस एन फाइव एटी जो जेन फोर एस एस डी है, इनकी आप रीड का स्पीड आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे फोर थाउजेंड मेगाबाइट पर सेकेंड के हिसाब से रीड करता है और ये इसकी वारंटी आपको पाँच साल का मिलता है। और जो हमारा पांचवा कंपोनेंट है वो हमारा पावर सप्लाई है कूलर मास्टर का। आप यहाँ पे देख सकते हो साढ़े पाँच सौ वाट का ब्राउन वर्जन टू दो सौ तीस वोल्ट पे वर्क करता है, D C to D C working करता है। वारंटी आपको पाँच साल का मिलता है और एटी प्लस ब्राउन का इसका सर्टिफाइड है। और जो हमारा सबसे अच्छी चीज़ है, ये कैबिनेट मैंने एक महाराष्ट्र के भाई को बना के दिया था और एक औरंगाबाद बिहार वाले भाई के लिए।
इसके अंदर में है। अगर आप ये कैबिनेट लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा पैसे खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एक्स्ट्रा का मतलब मैं आपको वो बता देता हूँ। इसके अंदर में आपको तीन पंखा फ्रंट पे मिलता है और दो पंखा इसमें आपको टॉप में मिलता है और एक फ़ैन जो है इसका बैक में मिलता है। ये सारे के सारे एलईडी फ़ैन होते हैं और ये एक पंखा अगर आप मार्केट से खरीदते हो तो सात सौ, आठ सौ रुपये का एक फ़ैन होता है। तीन पंखे के आप जोड़ दो तो चौबीस सौ रुपये बनते हैं। आप प्लस पैंतीस सौ, चार हज़ार का कैबिनेट होते हैं। तो आप जोड़ लो कितने पैसे हो गए। तो पैसे बचाने के लिए, बचाने हैं तो ये कैबिनेट लेना। हालाँकि ये कैबिनेट आपको जल्दी मार्केट में मिलेगा नहीं क्योंकि ये एम एस I का कैबिनेट है। एम एस I cabinet आपको मार्केट में जल्दी मिलता नहीं है। तो और हम दोस्तों आप बाकी सारे कंपोनेंट को अनबॉक्स करते हैं और फिर धीरज भाई से बात करेंगे। एक मिनट धीरज भाई आप इधर आ जाइए, यहाँ पर आइए। आप ये देखो जो मैं आपको कंपोनेंट दे रहा हूँ वो आप चेक कीजिए, ये सील पैक है या फिर खुला हुआ है।
नहीं सर।
नहीं नहीं चेक कीजिए पहले, क्योंकि दिखाना मुझे लग रहा है कि ज़रूरी है। सील यहाँ से, ये है इसका सील।
हम्म।
अगर ये सील दोबारा लग नहीं सकता, ये खुल लग, ये अगर ये कट कर दोगे तो ये दोबारा सील लगा नहीं सकते।
हम्म। ये है सर ये भी सील पैक है।
हाँ
ये भी है। इसका ये इधर है।
ये है, इसका चेक, इसका चेक कीजिए।
हाँ। इसका भी है।
ये तो पैक ही है, आइए तो आपके सामने ही खोला, ठीक है।
ये तो ऑलरेडी पैक। हाँ।
बाकी इस पीसी को मैं बनाऊंगा और बनाने के बाद जो है आपको इसका परफॉर्मेंस चेक करवाऊंगा। आप चला के चेक करना पहले। आप कहाँ से आए हो?
मऊ से उत्तर प्रदेश।
मऊ से। आप मुझे कितने दिन से जानते हो?
करीबन पाँच सात साल से।
पाँच साल से। फाइव साल, पाँच साल ही जान मान लेते हैं।
जी। हम्म।
पाँच साल से आप मुझे जानते हो। तो आप मेरा डेटा कितने दिन से यूज कर रहे हो?
जी। अरे वही चार साल हो गया।
चार साल हो गया। आप चार साल से मेरा डेटा यूज करो, जो कि मेरे लिए बड़ी बात है।
हाँ, ये चौथे बार आए आपके डेटा लेने के लिए।
चौथी बार।
इस बार मशीन भी लेके जा
तो ठीक है धीरज भैया, मैं आपका कंपोनेंट पीसी तैयार करता हूँ, फिर आपसे बात करेंगे। बाकी आपका दूसरा मशीन भी आपको बना के देंगे, ठीक है?
ठीक।
ठीक है, आप बैठिए, मैं आपका काम करता हूँ।
तो फ्रेंड हमने अभी सारा चीज़ अनबॉक्स कर लिया है। ये रैम देख सकते हो, ये हमारा प्रोसेसर, ये हमारा जेन four S S D N V M E और ये कूलर और हमारा मदरबोर्ड। आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको थोड़ा सा चीज़ दिखाऊंगा इस ऊपर। ये देखो, ये वाईफाई के कार्ड है। अगर आप खुद से भी अगर पीसी बनाते हो तो कभी भी जब हम कैबिनेट के अंदर में इसको लगाने लगे तो इसमें टच नहीं होना चाहिए कुछ भी चीज़। अगर टच होता है तो मैक्सिमम लोगों को पीसी में प्रॉब्लम आता है रीस्टार्ट का। जैसे आप कंप्यूटर शटडाउन करोगे तो वो रीस्टार्ट हो जाएगा, सिर्फ यही होगा, शटडाउन करोगे वो रीस्टार्ट हो जाएगा। यहाँ जेन फोर क्या है, S S D N V M E का, और ये जेन थ्री का। आप दो एन वी एम ई इसमें अंदर में लगा सकते हो, जैसे कि मैंने कहा था कि तीन मॉनिटर लगा सकते हो। तो एक एच डी एम आई हो गया, दो डी पी हो गया। आने वाला टाइम जो है आपका डी पी पे ही चलेगा क्योंकि डी पी लेटेस्ट पे है। तो अब हम इस सारे कंपोनेंट को लगाते हैं। पहला हमारा कंपोनेंट होता है प्रोसेसर। ये देखो, प्रोसेसर लगाने के टाइम पे ध्यान रखने वाली चीज़ होता है कि हमारे को कट से ये मैच हो। अगर समझ में ना आए तो इसको खोल लेना, और खोलने के टाइम पे थोड़ा ध्यान देना। जब आप खोल के देखोगे तो ये कट के ऊपर में भी इधर कट बना रहता है। मैं इसीलिए खोला ताकि आप लोगों को दिखा सकूं। यहाँ कट बना हुआ रहता है, प्रोसेसर पे भी कट होता है। आराम से इसको खोलना है और इसको लगा देना है। लग गया। आप यहाँ पे देखोगे तो कट मैच हो गया, टाइट कर दो बस। देखो लग गया प्रोसेसर। अब हमारा रैम रही तो रैम लगाएंगे। रैम हमेशा इस टाइप से लगा के देख करके ऐसे करके लगा सकते हो। अगर आप गलत रैम लगाओगे लगेगा ही नहीं, सही रैम लगाओगे तभी लगेगा। अगर मैं रैम को खोलूँ और उल्टा करके लगाऊं तो रैम कभी नहीं लगेगा। तो ये लोगों के मन में गलत फैमिली होता है कि रैम लगाऊंगा तो ख़राब हो जाएगा। रैम कभी उल्टा लगेगा ही नहीं। बहुत सा ऐसे चीज़ है जो कि उल्टा कभी नहीं लग सकता। उल्टा सिर्फ प्रोसेसर लग सकता है, उनको ध्यान देने वाली बातें होते हैं बस। अब ये हमारा एसएसडी है। अगर एसएसडी को भी मैं अगर ऐसे करके लगाना चाहूँ तो ये पिन में कट ही नहीं है, एक सिंगल कट है। साटा में आता था लेकिन ये एनवीएमई में आपको सिंगल कट मिलता है। ये देखो, अगर इसको उल्टा करके लगाओगे ये लगेगा ही नहीं।
ये हमारा सारा कंपोनेंट लग गया है। अब हमारा कूलर बच गया है। आप देखो इस पे पहले से ही थर्मल पेस्ट है और आप देखो इतना बड़ा प्रोसेसर पे कितना थर्मल पेस्ट कम लगा हुआ है। ये तो कंपनी का है, ये ऑलमोस्ट तकरीबन साढ़े तीन सौ चार सौ ग्राम का फ़ैन होता है। आप देखो कितना कम थर्मल पेस्ट लगा हुआ है। अगर इसमें मैं ज़्यादा थर्मल लगा दूंगा तो क्या हमारा प्रोसेसर ज़्यादा ठंडा होगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बल्कि ये सारे थर्मल पेस्ट पिघल पिघल के आपके सॉकेट पे गिरेंगे और फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा। देखते हो बहुत सारे इतने इतने लगा देते हैं। मेरे पास में तो पीसी आते हैं भाई, देखता हूँ तो। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो ये बिल्कुल रेडी हो गया है। आप अगर पीछे में देखोगे तो जो ये ब्रैकेट होता है यहाँ पे पूरा लॉकिंग हो जाएगा। अगर आप उठा के इसको चेक करो तो ये बिल्कुल परफेक्ट लग गया है। दूसरा भी हमारे पास में मशीनें हैं, उनमें हमें टाइम लगेगा थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि हमने तो इसको कर लिया, इसको हम इसके अंदर में लगाते हैं। फिर मैं आपको के बारे में मैं आपको समझा देता हूँ इस मदरबोर्ड में ये क्यों रहता है। चलो दोस्तों मैं इसको इसमें लगाता हूँ, फिर मैं इस वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। हाँ तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो हमने पीसी को कर दिया है पूरा रेडी, वायर मैनेजमेंट हमने कर दिया इसमें, और आप पीछे भी देख सकते हो बहुत ही बढ़िया से हमने वायर मैनेजमेंट कर दिया। इस कैबिनेट के अंदर में एक खासियत है जो कि ग्लैक्स का ले लो या फिर गीगाबाइट का ले लो या फिर कूलर मास्टर के ले लो, वो चीज़ उसमें नहीं है। वो चीज़ सर्कल में आया करता था। वो क्या है, वो ये ट्रॉली, इसके अंदर में हार्ड डिस्क को लगाओ और डायरेक्टली लगा दो। ये चीज़ पहले आया करता था सर्कल के कैबिनेट में और कूलर मास्टर में भी, अब वो नहीं आ रहा है। अब जैसे कि देख सकते हो मैंने टू टी बी का हार्ड डिस्क लगा रहा हूँ, ईजिली मैं इसके अंदर में ऐसे करके लगा दूंगा। अब ये लग गया। ये बहुत सही चीज़ें हैं जो कि इतने महंगे महंगे कैबिनेट के अंदर में भी ये ऑप्शन है आपको नहीं मिलते हैं। अब ये कुछ केबल बच गए हैं क्योंकि नी-, नीचे में हार्ड डिस्क लगाने के लिए, तो मैं इसको अंदर ही डाल दूंगा, इसमें कभी भी केबल टाई नहीं लगाऊंगा और साटा केबल पे भी नहीं, क्योंकि ये सब केबल हमेशा खोलने वाला होता है, तो इनमें कभी भी आपको नहीं लगाना चाहिए। अब ये पीसी हमारा रेडी हो गया है बन के। अब हम इसमें कनेक्शन करते हैं।
अब हम इसका फर्स्ट लुक देखते हैं कि कैसे ये लुक आता है। अब ये देखो, ये आरजीबी वाला एलईडी है, बिल्कुल बेहतर। अब ये देख सकते हो यहाँ पे इस जगह में बार बार ये लाइट जो है ट्रिप करेगा। इसका मतलब ये हो जाएगा सिस्टम पहले सारा चीज़ को चेक करते हैं, तब जा कर के आपका सिस्टम बूट होते हैं। ये एक दो बार नहीं, तीन बार चार बार होगा, क्योंकि नया सिस्टम बनाने में हमेशा ऐसे होता है, तीन चार बार सिस्टम रीस्टार्ट होता है, तभी आ जा कर के आपको वो डिस्प्ले देता है। तो इनमें कभी घबराना नहीं। और रही पीसी के एयर फ्लो की बातें, इस जगह में आप हाथ लगाओगे तो आपको पता लग जाएगा कि क्या एयर फ्लो है। इसमें भी मैग्नेट होता है, चिपका देना, इन दोनों में टाइट कर देना। यह आपका
सर ब्लूटूथ किसके लिए दिया है?
वाईफाई ब्लूटूथ फोटो वगैरह लेने के लिए, फाइल वगैरह ट्रांसफ़र करने के लिए।
ब्लूटूथ अच्छा, उसमें सॉफ्टवेयर लोड करना पड़ेगा ना फिर नहीं हो।
ड्राइवर विंडोज डालता हूँ, फिर मैं आपको नेक्स्ट बताऊँगा। भाई को बोलूँगा चला के देखने के लिए परफॉर्मेंस इसके मशीन के कैसे है, फिर हम बात करेंगे। तो अब तक मैं इस पीसी को करता हूँ जी बूट। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो इसका जो लेटेस्ट बायोज है, इससे ज़्यादा तो मॉनिटर घूम नहीं सकता। अभी अभी लेटेस्ट बायोज है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पूरा इसका एफ सिक्सटीन है, आई फाइव चौदह पाँच सौ। अब यहाँ पे सारा कुछ हमारा सी पी यू के फैन सही चल रहा है। अब आप रिकॉर्ड कर लो। यहाँ पे हम चलेंगे एफ एलेवन में, first option display I G F X. जब आप कभी इसके अंदर में ग्राफिक कार्ड लगाओ तो इसको पी सी आई वन पे कर देना, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब नीचे चलेंगे साठ पे, इसको कर देंगे वन एटी। अब जो है हम इसे सेव करेंगे, इंटर। जो जो चीज़ें आप चेंजेस किए रहोगे वो यहाँ शो करेगा और आपने यस कर देना है, इंटर हो गया।
हो गया भाई सर, है ना समझ में?
अब एफ ट्वेल्व का बटन कंटिन्यू दबाते रहेंगे। तो अभी ये विंडोज हमारा इंस्टॉल हो रहा है। बाकी हमने इसके अंदर में मैनुअल वायु सेटिंग कर दिया, भाई ने अपना वीडियो रिकॉर्ड कर लिया है ताकि वो आगे आगे चल के उनके सिस्टम में किसी में प्रॉब्लम आए तो भाई लोग कर सके। ड्राइवर वगैरह अपडेट करेंगे, फिर मैं आपको बताता हूँ। इसमें सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉलेशन करेंगे, जो कि अभी अभी हमारा किस पे चल रहा है सर?
फोर के पर।
फोर के पे है।
फोर के पे अटक रहा है, जिस जगह आप बता रहा था कि अटकता है, इस जगह में अटक रहा है, नहीं अटक रहा है।
नहीं। नहीं अटक रहा है नहीं अटक रहा है।
तो अगर ये मेरा फोर के पे अभी प्ले हो रहा है, अगर मैं इसको एच डी में करूँ तो तब तो ये कुछ
तब तो एकदम बिल्कुल ही नहीं नहीं तो फोर के पे नहीं अटकेगा तो उस पर थोड़ी नहीं अटकेगा।
नहीं अटकेंगे, अटकेगा। ऐसे नहीं है कि भाई मेरे पास में ही आया पहले, इससे पहले कहीं और भी गए होंगे वो, तो उनकी उन लोगों का हम बातें नहीं करेंगे कहाँ गए थे नहीं गए थे। मैं अब मेरे पास में आया तो मैं सिर्फ अपनी बातें करूँगा। तो अभी जो है ये मशीन बिल्कुल ओके चल रहा है। हालांकि इस मशीन के अंदर में जिस पे अभी डेटा है वो सीगेट का हार्ड ड्राइव है, सीगेट का
नहीं ढेंची का।
ये ढैंची का है, लेकिन ये रिफर्बिश हार्ड ड्राइव है, लेकिन ये जो ओरिजिनल हार्ड ड्राइव है ये सीगेट का है।
ढेंची का है। हाँ हाँ। ओ जी।
क्योंकि तीन ही कंपनी है जो कि आज के डेट में मार्केट में आपको हार्ड डिस्क मिलेगा, तोशिबा, डब्ल्यू डी और आपका सीगेट।
हम्म।
और कौन है मार्केट में? कोई भी नहीं।
हम्म।
तो वो लोग जो है पुराना हार्ड डिस्क ले करके उसको रिफर्बिश करके अपना स्टिकर चिपका करके वो लोग सेल करते हैं, जिसे हम लोग रिफर्बिश बोलते हैं।
हम्म।
तो वो चौवन सौ आर पी एम का हार्ड ड्राइव में अगर आपको ये स्पीड मिल रहा है, अगर इसमें बहत्तर सौ R P M hard drive लगा देंगे तो तो और भी ज़्यादा आपको स्पीड मिलेगा। अब रह गई बातें जी हमारे को एक्सपोर्ट करने की बातें। आपने इसको टेस्टिंग किया है ना अभी, आपको ये मशीन चलाने में कैसे लगा?
हाँ। अच्छा लगा।
आप क्या कहना चाहोगे कि आप आई सेवन बनाओ ट्वेल्थ जनरेशन या फिर थर्टीन जनरेशन या आई फाइव बनाओ,
नहीं सर आई फाइव बने आई सेवन में कहाँ जुटे उतना पैसा।
पैसा लगाएंगे?
हम्म।
रिजल्ट आपके सामने में, आपने तो अभी चलाया है, कोई इशू है?
हाँ। कोई इशू नहीं।
हालांकि मैं ये सॉन्ग प्रोजेक्ट आप प्ले कर रहे हो और ये जो है हमारा फोर के में चल रहा है, अगर एच डी में चलाएंगे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा।
हम्म। नहीं पड़ेगा।
तो मान लीजिए कि अगर हम पचास साठ हज़ार रुपये का पीसी बनाते हैं, क्योंकि हमेशा जो है प्रोसेसर हर एक साल में चेंज हो जाता है, अगले साल जो है फिफ्टीन जनरेशन के प्रोसेसर आ जाएगा, इसी साल में आ जाएगा तकरीबन सितंबर अक्टूबर में।
हम्म। हम्म।
तो भैया जी अब नया चीज़ें आएगा तो लोग नया की तरफ भागेगा, तो फिर पूरा इतना पैसा लगाए क्या फ़ायदा है।
वो तो ही है। हम्म।
मैंने आपको जब आप आए थे तो मैं आपसे काफ़ी देर बात किया, तो मैं मैं आपको उसमें समझा रहा था कि यार ऐसे नहीं है कि अटकेंगे।
हम्म।
आप दूसरे जगह गए थे तो उन्होंने क्या बोला कि ग्राफिक ज़्यादा है तो आपको अटकेगा ही, लेकिन आप तो वही सेम प्रोजेक्ट है आप मेरे में चला रहे हो ना, कोई इशू तो नहीं है।
अटक हम्म। कोई इशू नहीं।
तो फिर तो ये चीज़ें है, ये सब चीज़ें क्या होता है <clears throat> अब मैं आपको बता दूं कि मैनुअल बायो सेटिंग के लिए कहते हैं ना, ये सारे के सारे जो कमाल होता है वो मैनुअल बायो सेटिंग का ही होता है, समझ गए।
हम्म। हम्म।
आपके पीसी के बायोज अपडेट है क्योंकि हमारा जो है मदरबोर्ड अपडेट है। अगर ये अब मदरबोर्ड अपडेट नहीं होता तो मैं इसके अंदर में बायोज को अपडेट करता, यानी कि फ्लैश करता, तब जा कर के मैं उसको सेटिंग करता, लेकिन उसका बायोज पहले से ही लेटेस्ट अपडेट है तो उसमें हमारे को ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। अपडेट है। हम्म। नहीं।
तो इसी की वजह से आपको जो परफॉर्मेंस वगैरह मिल रहा है चौवन सौ हार्ड ड्राइव के ऊपर में, उसकी वजह यही है।
तो ठीक है सर, मैं भी एक चीज़ और आपको टेस्टिंग करके दिखा देता हूँ, एक घंटे के वीडियो, जैसे कि मैं बोलता हूँ अपने हर वीडियो में लोगों को दिखाता भी हूँ कि एक घंटे के वीडियो पाँच छः मिनट में कैसे एक्सपोर्ट करते हैं। ठीक है, तो अब हम वो देखते हैं।
हम्म हम्म।
टेस्टिंग अलग होता है, एडिटिंग अलग होते हैं। अगर मैं एडिट करके वीडियो अगर कभी भी पूरा जो है कलर ग्रेड करके एग्जाम्पल के तौर पर मैं सिखा देता हूँ। जैसे कि ये वीडियो हमने रख लिया टाइमलाइन पे, ठीक है, इसको मैंने कॉपी की।
हम्म।
अभी जो है मेरा टाइमलाइन पे एक घंटा दस मिनट का वीडियो है ना, मैं सेटिंग में जाता हूँ, टाइमलाइन एक्सपेंड, ओके।
हम्म।
अभी जो है मेरा एक घंटा आठ मिनट का वीडियो है, शिफ्ट ए से सेलेक्ट, ऑल्ट और पी से ट्रांजिशन लगा दिया, सारे क्लिप पे लग गया।
हम्म। हाँ।
अब जो है इस पर हम मैं करता हूँ और उसे आउट पॉइंट लगा देते हैं। इस पर अगर मुझे कुछ कलर ग्रेड वगैरह,
हम्म।
यहाँ से कुछ कलर ग्रेड, कुछ कलर ग्रेड, ये सिनेमैटिक प्रीसेट ही ले लेते हैं, जस्ट यही ले लेते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब मैं क्या करता हूँ, इन सारे क्लिप को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी देखिए, अब मैं इसको एफ एलेवन दबाता हूँ,
हम्म।
दो सौ चौंसठ, दो सौ चौंसठ, कितना देर का टाइम बता रहा है, पाँच मिनट का।
हम्म। पाँच मिनट।
मान लीजिए एक घंटे के फुटेज के साढ़े पाँच मिनट ले रहे हैं हमारे को सी ड्राइव से। इसका मतलब ये हो गया कि हमारा जो डी ड्राइव है जिसमें डेटा है वो उसकी स्पीड कम है।
हाँ। कम है।
अब तो क्लियर हो गया सारी बातें, अटकने वाले भी चीज़ बता दिया, कलर आपको जो है फुटेज एक्सपोर्ट करके भी दिखा दिया, डी ड्राइव से भी और सी ड्राइव से भी।
हम्म। हम्म।
अगर यही है जो हमारा जेन फोर एस एस डी लगा हुआ है, अगर एस एस डी में डेटा रहता तो तो भैया जी बहुत ही फास्ट है, लेकिन जैसे प्राइस ड्रॉप होगा एस एस डी का मैं आपको दिलवा दूंगा वो एस एस डी, वो ले लेना।
हम्म।
तो अभी इस ये पीसी का तो काम हो गया है, तो फिर आपका दूसरा पीसी को देखते हैं।
हम्म।
धीरज भाई ने तो देख लिया और उनका सारे डाउट क्लियर हो गया, क्योंकि धीरज भैया कहीं और गए हुए थे ट्वेल्थ जनरेशन के मशीन बनवाने के लिए, तो धीरज भाई ने मेरा प्रोजेक्ट उनके मशीन में ओपन किया, तो मशीन में प्रोजेक्ट अटक अटक के चलने लग गया। तो धीरज भाई ने <laughs> चुपचाप वहाँ से निकल लिए, बोला भाई मेरे को नहीं बनाना है मशीन, मैं चलता हूँ। तो जिन्होंने जो भाई मुझे मशीन बना रहा था वो भाई बता रहे थे कि इसके अंदर में ग्राफिक ज़्यादा है जिसके वजह से अटक रहा है। सही यही बात है ना धीरज भाई? तो ऐसे नहीं होता मेरे भैया जी, जब आप मशीन बनाओगे आप ज़्यादा कोर रहेगा, ज़्यादा थ्रेड्स रहेगा और ज़्यादा प्रोसेसर के पास में कैश रहेगा, तो आपकी मशीन में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। यही मशीन है की जगह अगर मैं चाहता तो आई फाइव का ही फोर्टीन जनरेशन जो मैं बना रहा हूँ, इसी में अगर मैं चाहता तो धीरज भाई को डी डी आर फोर में बना के दे देता, तो क्या ये अब इतना बेहतर परफॉर्मेंस देता? तो बिल्कुल भी नहीं देता। डी डी आर फोर अपने जगह है, डी डी आर फाइव उससे कहीं आगे है।
ठीक है दोस्तों, तो जिन भाइयों को इस टाइप का मशीन बनवाना हो या फिर मेरे से EDIUS का प्रीमियर का डेटा चाहिए, वो भाई मेरे को कॉल कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेरा एड्रेस भी आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।